नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम कवर करेंगे ऑस्ट्रेलिया वर्सेस साउथ अफ्रीका के बीच में होने वाले थर्ड टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच को, जो कि आपको यहाँ खेला जाता दिखाई देगा संडे थर्ड सितंबर साढ़े पाँच बजे शाम को Kingsmead cricket club Durban South Africa में ये मैच आपको होता हुआ दिखने वाला है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि टेलीग्राम पर ही आपको मिलेगी इस मैच से related final small league teams, grand league teams and further updates like pitch report, playing eleven, toss report, सब कुछ आपको यहाँ पे टेलीग्राम चैनल पर ही मिलती है। ज्वाइन होने के लिए आपको क्या करना होगा, लिंक को आपको लिंक के थ्रू यहाँ पर जाना होगा एंड जो लिंक है वो आपको मिलेगी description box and comment section में पिन की हुई। साथ ही साथ आप इस यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लेना ताकि जो भी नई वीडियो एंड लाइव सेशन हम कवर करेंगे उसका जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आप लोगों को मिल जाए। बात करते हैं पिच रिपोर्ट की, तो जो किंग्समीड क्रिकेट क्लब डरबन है इसकी जो पिच है फ्रेश है यहाँ पे, ठीक है। दो मैच ऑलरेडी यहाँ पर हो चुके हैं तो थोड़ी बहुत यूज़ आप कह सकते हो, ज़्यादा यूज्ड भी नहीं है। बैटिंग फ्रेंडली ट्रैक है क्योंकि शॉर्ट बाउंड्रीज यहाँ पर रहती हैं, बॉलर्स इंपॉर्टेंट होते हैं यहाँ पर, स्पेशली पेसर्स, ठीक है। पेसर्स को आपको ज़्यादा से ज़्यादा अपनी टीम में रखना है। लास्ट के अगर हम कुछ मैचेस की बात करें यहाँ पर, तो आप देखोगे यहाँ पे कि लास्ट के जितने मैचेस खेले गए हैं उसमें अगर आप देखो 164 बने साउथ अफ्रीका ने बनाए, 168 बने और ऑस्ट्रेलिया ने टारगेट बहुत इजीली चेस कर दिया लास्ट मैच में। उससे पहले ऑस्ट्रेलिया ने 226 बनाए, 115 पे ऑल आउट हो गई साउथ अफ्रीका की टीम। देन 165 बने, 169 ये भी चेज हो गया, 80 बने 84 रन, 216 बने 189 रन, 190 बने 174 रन चेज नहीं हुआ, 107 बने 108 बने एंड चेज हो गया। देखो एक चीज़ कॉमन है जो मैं हर वीडियो में आपको बोलता हूँ, यहाँ पर विकेट्स काफ़ी ज़्यादा जाते हैं, भले ही रन्स बनते हैं लेकिन विकेट्स भी यहाँ पर अच्छे खासे निकलते हैं, तो आप लोगों को बॉलर्स को इग्नोर नहीं करना है, स्पेशली पेसर्स को अपनी टीम में आपको लेके जाना है। आगे बात करते हैं, तो अगर आप देखोगे इस वेन्यू पे, इस वेन्यू पे देखोगे तो साउथ अफ्रीका की टीम ने 10 मैचेस खेले हैं जिसमें उन्होंने 5 मैचेस यहाँ पर विन करे हैं, और ऑस्ट्रेलिया की टीम ने 5 मैचेस खेले हैं, उन्होंने 3 मैच यहाँ पर विन करे। तो ज़्यादा अच्छे रिकॉर्ड्स अगर आप देखोगे ऑस्ट्रेलिया के इस ग्राउंड पर दिख रहे हैं आपको। बैटिंग फर्स्ट अगर देखें लास्ट के 10 मैचेस में से 4 मैचेस सिर्फ बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने विन किया, यानी कि यहाँ पर चेस करने वाली टीम को थोड़ा सा एडवांटेज रहता है। एंड एवरेज रन्स पर ओवर अगर आप इस ग्राउंड पर देखोगे तो वो 7.22 का है, यानी कि एवरेज स्कोर यहाँ पर 145 टू 150 यहाँ पर रहता है। बात करते हैं वेन्यू रिकॉर्ड्स की, तो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के यहाँ पर 16 मैचेस खेले गए हैं, 8 matches batting first and 7 matches batting second ने विन करे हैं। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर 152 रहता है, हाईएस्ट स्कोर 226 अभी फर्स्ट गेम जो था उसी में यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया ने बनाया था। स्कोरिंग पैटर्न आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। आगे बात करते हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की, तो दोनों ही टीम ने 25 मैचेस टोटल अभी तक खेले हैं, 16 मैचेस ऑस्ट्रेलिया ने जीते, 8 मैचेस साउथ अफ्रीका ने जीते, एक मैच यहाँ पे नो रिजल्ट रहा।
आगे बात करते हैं पेस वर्सेस स्पिन रिकॉर्ड की। तो जो लास्ट के 10 मैचेस इस ग्राउंड पर खेले गए हैं उसमें से 81 विकेट पेसर्स ने निकाले हैं। फर्स्ट इनिंग में 42 विकेट्स एंड सेकंड इनिंग में 39 विकेट्स। वहीं अगर स्पिनर्स को देखोगे तो आधे का भी आधे विकेट्स है। 10 मैचेस में सिर्फ 29 विकेट स्पिनर्स ने निकाले हैं। फर्स्ट इनिंग में 15 और सेकंड इनिंग में यहाँ पर आपको 13 विकेट्स यहाँ पे दिख रहे हैं। जो लास्ट मैच इस ग्राउंड पर खेला गया था अभी second T twenty international South Africa और ऑस्ट्रेलिया का, 9 विकेट पेसर्स को मिले थे एंड सिर्फ एक विकेट जो था तबरिया शमसी का, वो विकेट था स्पिनर के नाम। बात करते हैं ऑस्ट्रेलियन स्क्वाड की, तो ट्रेविस हेड आपको दिखेंगे यहाँ पे ओपनिंग करते हुए टीम की तरफ से। लास्ट मैच में उन्होंने एक ओवर की बॉलिंग भी करी, बट अच्छा खासा परफॉर्मेंस इनका नहीं रह रहा है, आप ड्रॉप करके इनको चलो यहाँ पे। मैट शॉर्ट की बात करें, लास्ट मैच में 66 रन की बहुत शानदार पारी इन्होंने खेली, ओपनिंग कर रहे हैं टीम की तरफ से, इंपॉर्टेंट यहाँ पे मेरे को लग रहे हैं। बॉलिंग नहीं करेंगे, सिर्फ बैटिंग से उम्मीद रखना। मिच मार्श तो भाई तब ताबड़तोड़ परफॉर्मेंस कर रहे हैं, दोनों मैचेस में इन्होंने हाफ सेंचुरी बनाई है, यहाँ पर not out रहे हैं दोनों मैचेस में। पहले मैच में 92 run not out, second match में 79 रन not out. बस दिक्कत की बात क्या है कि ये बॉलिंग नहीं कर रहे हैं भाई, ठीक है, बैटिंग से भले ही अच्छी परफॉर्मेंस कर रहे हैं, तो आप बैटिंग के उस पर कैप्टन वाइस कैप्टन करना चाहते हो कर सकते हो, बट बॉलिंग ही नहीं कर रहे हैं। जॉस इंग्लिस दोनों ही मैचेस में कुछ खास नहीं कर पाए। मार्कस स्टोइनिस देखोगे पहले मैच में इन्होंने 3 विकेट निकाले और 6 रन भी बनाए यहाँ पर 3 ओवर बॉलिंग करके, लेकिन सेकंड मैच जो था उसमें इनका कोई रोल यहाँ पर रहा ही नहीं था। टिम डेविड का भी लास्ट मैच में कोई रोल नहीं था, उससे पहले 64 रन उन्होंने बैट से किया था। एरन हार्डी ने लास्ट मैच में 3 ओवर कराए, 0 विकेट उन्होंने निकाले, उससे पहले एक ओवर करके 23 रन और इन्होंने 0 विकेट निकाले थे। शॉन अबट लास्ट मैच में मैन ऑफ द मैच रहे थे, 4 ओवर्स में 3 विकेट शानदार इन्होंने बॉलिंग करी थी, इंपॉर्टेंट पिक है, डेथ में बॉलिंग करते हैं। नेथन एलिस भी इंपॉर्टेंट है, 4 ओवर्स में 3 विकेट इन्होंने निकाले थे। ऑस्ट्रेलिया के बॉलर्स आप ज़रूर लेना अपनी टीम्स में, स्पेशली पेसर्स को आप दोनों टीम से कवर करके जाओगे तो अच्छा रहेगा। जेसन बेहरेनडॉर्फ की बात करते हैं, 4 ओवर करके इन्होंने भी लास्ट मैच में 2 विकेट्स यहाँ पे निकाले हैं। हेड टू हेड में इन्होंने दो दो मैचेस में 2 विकेट निकाले हैं। वेन्यू पे जो लास्ट मैच था उसको काउंट करें तो 2 विकेट है। इंटरनेशनल करियर में 8 मैचेस में 7 विकेट है। एंड इस सीरीज से पहले का रिसेंट फॉर्म आपको मैंने बताया था, बहुत अमेजिंग रिसेंट फॉर्म है इनका। उससे पिछले मैच में इनको खेलने का मौका नहीं मिला था फर्स्ट टी ट्वेंटी में, वरना हम इनको तब भी लेते। एडम जैम्पा ने लास्ट मैच में 4 ओवर कराए एंड सरप्राइजिंगली इन्होंने विकेट नहीं निकाले, क्योंकि इस जो ये ग्राउंड है डरबन का, यहाँ पर स्पिनर्स का रोल ज़्यादा रहता नहीं है, ठीक है, पेसर्स इंपॉर्टेंट रहते हैं, तो अगर आपको ज़रूरत पड़ी आप किसी स्पिनर को ड्रॉप करके यहाँ पे पेसर्स को लेके जा सकते हो, ठीक है। बेंच प्लेयर्स की बात करते हैं तो तनवीर संघा भाई फर्स्ट मैच में इनको खिलाया गया था, 4 ओवर पे 4 विकेट उन्होंने निकाले थे। हमने भी टीम में लिया था, लेकिन उसके बाद इनको टीम में नहीं रखा है अभी, पता नहीं क्या रीज़न है। बाकी इनमें से कोई भी खेलता है तो आपको टेलीग्राम चैनल पर स्टैट्स दिखा दिए जाएंगे एंड मैच से पहले लाइव सेशन भी होगा। ओपन डेथ बॉलर्स की बात करते हैं तो शुरुआत में आपको नेथन एलिस, जेसन बेहरेनडॉर्फ के साथ दिख सकते हैं। डेथ में Sean Abbott, Jason Behrendorff and Nathan Ellis bowling करते आपको दिखेंगे। साउथ अफ्रीका के स्क्वाड की बात करें तो रीजा हेंड्रिक्स लास्ट मैच में 3 रन बनाए, उससे पहले 56 रन स्कोर किए थे। टेम्बा बावुमा लास्ट मैच में 35 रन का इन्होंने स्कोर किया। राजी वेंडर डसन दोनों मैचेस में कुछ खास कर नहीं पाए हैं। एडन मार्करम की बात करें लास्ट मैच में 49 रन उन्होंने स्कोर किया, 2 ओवर करके 0 विकेट निकाले। डेवाल्ड ब्रेविस भी दोनों मैचेस में फ्लॉप रहे हैं। ट्रिस्टन स्टब्स भी दोनों मैचेस में कुछ खास नहीं कर पाए। बीजॉन फॉर्च्यून ने लास्ट मैच में 2 ओवर कराए सिर्फ और 0 विकेट निकाले, 4 ओवर उन्हें कंप्लीट नहीं मिला। ग्रांट कोइट्जे भी यहाँ पर 2 ओवर करके 0 विकेट निकाले। इनको पूरे ओवर्स क्यों नहीं मिला? क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की टीम ने टारगेट जल्दी चेस कर लिया था।
लुंगी गिडी ने तीन ओवर्स कराए थे, तेरह रन not out और बल्ले से, और जीरो विकेट उन्होंने निकाले थे। लिजर्ड विलियम्स दो ओवर की बॉलिंग करके एक विकेट उन्होंने निकाले थे। उससे पिछले मैच में चार ओवर की बॉलिंग करके तीन विकेट निकाले थे एंड हमारी टीम में भी उस केस में थे ये। तबरेज़ शम्सी ने दोनों मैचेस में चार ओवर करें, लेकिन विकेट्स इनको दोनों मैचेस में एक एक यहाँ पे विकेट मिले हैं, तो आप इनको चाहो तो ट्राई कर सकते हो। बेंच प्लेयर्स देख सकते हो, अगर इनमें से कोई भी खेलता है स्टैट्स आपको टेलीग्राम चैनल पे बता दिए जाएंगे। ओपन डेथ बॉलर्स की बात करें साउथ अफ्रीका से, तो Lungi Ngidi, Gerald Coetzee, Marco Jansen शुरुआत में बॉलिंग करते दिख सकते हैं। डेथ में लिजार्ड विलियम्स, लुंगी इनगिडी और गेराल्ड कोइट्जे आपको दिख सकते हैं। बात करते हैं प्लेयर बैटल एंड मैचअप्स की, तो ट्रेविस हेड के रिकॉर्ड्स अगेंस्ट लुंगी इनगिडी एक बार आउट हुए ओडीआई में नाइनटीन बॉल्स में थर्टीन रन बना के। तबरेज़ शम्सी के अगेंस्ट दो बॉलों में एक बार आउट हो रखे हैं। लिजार्ड विलियम्स के अगेंस्ट भी तीन बॉल में चार रन बनाकर एक बार आउट हुए हैं। मार्को यानसन के अगेंस्ट भी तीन बॉलों में छः रन बनाकर एक बार आउट हुए हैं। तो ट्रेविस हेड ने सबको एक एक बार विकेट यहाँ पर दिया है। Josh Inglis against Gerald Coetzee एक बार आउट हो रखे हैं, दो बॉलों में जीरो रन बनाकर। तबरेज़ शम्सी के अगेंस्ट चार बॉलों में एक रन बनाकर एक बार आउट हो रखे हैं। मैट शॉर्ट अगेंस्ट अगर आप देखोगे तबरेज़ शम्सी, इन्होंने भी विकेट यहाँ पर दिया है और मार्को यानसन के अगेंस्ट भी एक बार आउट हुए हैं। Mitch Marsh against Lungi Ngidi ग्यारह बॉल में आठ रन बनाकर दो बार आउट हुए। उसके अलावा सबको इन्होंने अच्छा खेला है। आगे बात करते हैं मार्कस स्टोइनिस, तो ये गेराल्ड कोइट्जे पे एक बार आउट हुए हैं आठ बॉल में चार रन बनाकर, और उससे पहले लिजर्ड विलियम्स पे आउट हुए थे नौ बॉलों में पाँच रन बनाकर एक बार आउट। डेवाल्ड, अब बात करते हैं साउथ अफ्रीका के बैट्समैन के रिकॉर्ड्स अगेंस्ट ऑस्ट्रेलियन बॉलर्स, तो Dewald Brevis against Nathan Ellis इसी सीरीज़ में एक बॉल में एक बार आउट हो रखे हैं जीरो रन बनाकर, और तनवीर संघा के अगेंस्ट भी यहाँ पर दो बॉल में एक रन बनाकर एक बार आउट हुए हैं। Reeza Hendricks against Nathan Ellis एक बार आउट हुए हैं नौ बॉल में चार रन बनाकर, और मार्कस स्टोइनिस के अगेंस्ट दो बार आउट हुए हैं सात बॉलों में, तो ये बहुत खतरनाक मैचअप है इनका, वनडे का है, लेकिन ये चीज़ आप दे, देख लेना। Rassie van der Dussen against Nathan Ellis out हो रखे हैं भाई एक बॉल में एक बार, और उसके अलावा दो बार आउट हुए हैं शॉन एबट पे तीन बॉलों में, तीन बॉल में दो बार आउट हुए हैं, यानी कि तीन बॉलों में से इन्होंने सिर्फ दो ही दो बार आउट हुए हैं और छः रन बनाए थे एक बॉल पे। एडन मार्करम की बात करते हैं तो मार्करम भाई जो है हमारे वो शॉन अबट पे नौ बॉलों में चार रन बनाकर एक बार आउट हुए हैं। मार्कस स्टोइनिस के अगेंस्ट वनडे में एक बार आउट हुए हैं बीस बॉलों में इकतीस रन बनाकर, और तनवीर संघा के अगेंस्ट तीन रन तीन बॉल में बनाकर एक बार आउट हुए हैं। Temba Bavuma against Adam Zampa एक बॉल में एक बार आउट हुए हैं। मार्कस स्टोइनिस के अगेंस्ट चार दो बॉलों में एक बार आउट हुए हैं, तो ये देख सकते हो आप। बाकी जो ये पूरी प्रेजेंटेशन थी हमारी team sports fantasy prediction 2.0 की पूरी टीम की तरफ से आप लोग को यहाँ पे प्रेजेंट की गई थी। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, कुछ सीखने को मिला होगा। दोनों जो हमने वनडे इंटरनेशनल कवर किए हैं अब तक हमारे अच्छे गए हैं। कोशिश रहेगी कि लास्ट जो ये मैच है जो ये, इसको भी हम लोग अच्छे से क्लीन स्वीप करें। वनडे नहीं, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल जो ये मैच चल रहे हैं अभी तक हमारे अच्छे गए हैं। कोशिश रहेगी कि इस मैच में भी हम लोग अच्छा खासा परफॉर्मेंस यहाँ पे करके जाए। बाकी आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करते हैं आप लोग चलना, एक लाइक और एक कमेंट कर देना यहाँ पर, ताकि हमको भी अच्छा लगे एंड फ्यूचर में अच्छा और बेहतर तरीके से हम लोग काम यहाँ पर करें।
तो दोस्तों फिलहाल के लिए मेरा ये टीम कॉम्बिनेशन आप लोगों को दिख रहा हो, जिसमें मेरे कैप्टन मिच मार्श और वाइस कैप्टन नेथन एलिस हैं। मैंने अपनी टीम में यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन से जॉस इंग्लिश को पिक किया, बैटिंग सेक्शन से रीजा हेंड्रिक्स को, ऑलराउंडर सेक्शन से मैंने चारों मेजर ऑलराउंडर्स को पिक करा है। बॉलिंग सेक्शन से मैंने अपनी टीम में मेजर हर बॉलर को कवर किया है। लुंगी इनगिडी का सिलेक्शन सिर्फ तेरह परसेंट है, बट मैं इनके साथ जा रहा हूँ, मैं इनको लास्ट तक बैक करूँगा। बहुत अच्छे बॉलर हैं, आप सब जानते हो। ग्रैड कोइट्जे को भी मुझे लेना था लेकिन मैं नहीं ले पा रहा हूँ। बाकी देखेंगे अगर लास्ट में हम इनको एडजस्ट कर पा रहे होंगे तो हम टीम में रख लेंगे। फिलहाल के लिए ये टीम कॉम्बिनेशन मेरी है। अगर आप रिस्क लेना चाहो तो मिच मार्श को कैप्टन करने के बजाय आप यहाँ पर Nathan Ellis and Sean Abbott का कॉम्बिनेशन भी यहाँ पर ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग फर्स्ट अगर ऑस्ट्रेलिया करती है तब ये कॉम्बिनेशन भी अच्छा रहेगा। इनफैक्ट अभी इस कॉम्बिनेशन को हम लोग रख लेते हैं, बाकी जो भी चेंज होगा वो टेलीग्राम चैनल पे बता दिया जाएगा। एंड लाइव सेशन भी होगा इस मैच का, मैच से एक घंटे पहले, तो उसमें भी आप लोग ज्वाइन कर लेना। सारी अपडेट्स एंड सारी टीम्स के लिए आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स और लाइव और जो कमेंट सेक्शन है इस वीडियो का उसमें पिन किया हुआ। बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों वीडियो को आखिरी तक वॉच करने के लिए।